Hello friends, Pushpa creations में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत आसान सा दो लाइनों का डिज़ाइन लेके आई हूँ। चलते हैं ट्यूटोरियल में। फंदे हमने चार के मल्टीपल प्लस तीन करके डालने हैं। ये हमारी राइट साइड है, ये हमारे डिज़ाइन की फर्स्ट रो है। चलिए स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन। पहला फंदा हमने उतार लिया, धागे को अपनी तरफ किया, दूसरे फंदे को हमने उल्टा बुन लिया। अब हम धागे को पीछे ले गए और ऐसे धागे को लपेटते हुए सिलाई में फिर पीछे ले गए। एक बार फिर से बताती हूँ, धागा हम उल्टा फंदा हमने बुना, दूसरा वाला धागे को हम पीछे ले गए, फिर अपनी तरफ को लाएंगे और सिलाई में लपेटते हुए पीछे ले गए। इससे क्या है, एक फंदा हमारा बढ़ गया और यहाँ पे हमारी जाली पड़ गई। धागा हमारा पीछे है। अब हमने तीन फंदों को एक साथ एक साथ हमने बुनना है, पीछे ले जाके पीछे ले गए और ऐसे हमने एक तीनों फंदों को हमने एक साथ ये बुन लिया। अब ये क्या है हमारे पास, ये दो फंदे हो गए, एक तो जाली वाला और एक ये वाला। अब हमने क्या करना है, ये तीन फंदे हैं, अब की बार हमने ये दो फंदे लेने हैं, हमने पीछे ले जाके और तीसरे फंदे को हमने ऐसे दबा देना है उंगली से। अब की बार ये दो फंदों को हमने बुनना है। अब ये हमारे पास अब तीन फंदे हो गए। अब हमने इस सिलाई के ये तीनों फंदों को एक साथ निकाल देना है। अब हमने फिर से धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनना है। अब ये डिज़ाइन हमारा फिर से रिपीट हो रहा है। एक फंदा उल्टा बुन लिया, धागे को पीछे ले गए और सिलाई में ऐसे लपेटते हुए हम फिर से पीछे को ले आए धागे को। अब हमने ये तीन फंदे हैं, तीन फंदों को हमने सिलाई को ऐसे डाल के पीछे की तरफ ले जाना है। तीनों फंदों के एक साथ हमने पीछे की तरफ ले जाके ऐसे बुन लेना है। ये अब हमारे पास दो फंदे हो गए, एक ये जाली वाला और एक ये वाला। अब हमने क्या करना है, ये अब की बार हमने दो फंदे दो फंदे हमने एक साथ लेने हैं। अब तीसरे फंदे को नहीं लेना है, तीसरे फंदे को ऐसे दबा के अब की बार हमने ये दो फंदों को बुनना है। अब ये हमारे पास तीन फंदे हो गए, ये जाली वाला और ये दो फंदे। अब ये तीनों फंदों के सिलाई के फंदों को हमने ऐसे निकाल देना है। फिर हमने धागे को आगे करके एक फंदा उल्टा बुनना है। धागे को पीछे ले जाके फिर से ऐसे लपेटते हुए हम पीछे ले जाएंगे।
ये तीनों फंदों को हमने ऐसे पीछे ले जाना है। पीछे ले गए और तीनों का हमने एक कर देना है। अब इन तीनों फंदों को निकालना नहीं है। फिर हमने अब की बार क्या करना है, दो फंदे लेने हैं। दो फंदों को हमने पीछे ले जाना है। दो फंदों को सिलाई में डाल के हम पीछे ले जाएंगे। इस वाले फंदे को हमने ऐसे दबा लेना है और ऐसे बुन के हमने ऐसे निकाल देना है। अब ये हमारे पास तीन फंदे हो गए, ये जाली वाला, ये वाला और ये जो दो का हमने एक करा था। अब हमने तीनों फंदों को ऐसे निकाल देना है। बस ऐसे ही हम पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। अब धागे को अपनी तरफ किया, इस फंदे, एक फंदे को हमने उल्टा बुना, धागे को पीछे ले गए, सिलाई में लपेटते हुए हमने फिर से पीछे ले गए। अब ये तीन फंदे हैं, तीनों फंदों को हमें एक साथ पीछे ले जाना है। पीछे ले जाके हमने तीनों को एक साथ सीधे फंदे की तरह ऐसे बुन लेना है। अभी इन तीन फंदों को निकालना नहीं है। ये हमारे पास अब दो फंदे हो गए। अब हमने दो फंदे लेने हैं, तीसरे फंदे को नहीं लेना है। दोनों फंदों को हमने ऐसे पीछे ले जाना है। डाल के हमने दो फंदों को ऐसे लेके पीछे ले गए। तीसरे फंदे को हमने नहीं लेना है। तीसरे फंदे को ऐसे दबा के हमने दो फंदों को बुन लेना है। अभी हमारे पास तीन फंदे हो गए, एक दो तीन। ये हमारा जाली वाला फंदा है। अब हमने लेफ्ट हैंड के तीनों फंदों को ऐसे निकाल देना है। फिर धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा हमने उल्टा बुना, धागे को पीछे ले जाके सिलाई में लपेटते हुए फिर से हम पीछे ले गए। अब ये तीन फंदे हैं, तीनों फंदों को हम ऐसे पीछे ले गए और एक साथ हमने सीधा बुन लिया। अब हमने ये दो फंदों को लेना है, इनको इसको भी हमने पीछे के साइड से ही बुनना है। तीसरे वाले को हमने पीछे से ऐसे दबा देना है और दो फंदों को हमने ऐसे बुन लेना है। ये हमारे पास तीन फंदे हो गए। अब ये तीन फंदों को हमने सिलाई से ऐसे निकाल देना है। धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बुना और ये लास्ट वाला फंदा हमने सीधा बुन लिया। इस तरह ये डिज़ाइन की हमारी फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड पे सेकंड रो। ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है, इसको भी बहुत ध्यान से देखना है। पहला फंदा हमने उतार लिया, धागे को पीछे ले गए, ये फंदा हमने एक फंदा सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ लाके, धागे को फिर हम अपनी तरफ लाएंगे, सिलाई पे लपेटते हुए ऐसे अपनी तरफ ले आए। एक बार फिर से बताती हूँ। एक ये पहला फंदा हमने उतारा, दूसरा फंदा हमने सीधा बुना, धागे को हम अपनी तरफ लाए, सिलाई में लपेटते हुए पीछे ले गए, फिर अपनी तरफ ले आए। अब हमने क्या करना है, तीन फंदे जो हैं, तीसरा हमारा ये बल वाला फंदा है, ये तीन फंदे हैं, तीसरा हमारा ये बल वाला फंदा है, तीनों को हमने एक साथ उल्टा बुनना है। अभी इन फंदों को निकालना नहीं है। अब हमने दो फंदे उल्टे बुनने हैं। इस तरह ये हमारे पास ये तीन फंदे हो गए, बल वाला फंदा है और ये दो फंदे हैं, ये हमारे पास फिर से तीन फंदे हो गए। अब ये तीन फंदों को हमने ऐसे निकाल देना है। धागा पीछे किया, एक फंदा हमने सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ लाए, फिर पीछे ले गए, सिलाई में लपेटते हुए अपनी तरफ ले आए। अब ये तीन फंदे, ये तीसरा हमारा बल वाला फंदा है, तीनों को हमने एक साथ उल्टा बुनना है। अब ये इन फंदों को निकालना नहीं है। अब हमने पहले हमने तीन फंदे बुने थे, अब हम दो फंदे बुनेंगे। दो फंदों को हमने उल्टा बुन लिया। अब ये हमारे पास तीन फंदे हो गए, एक दो तीन। अब ये तीनों फंदों को हमने ऐसे निकाल देना है। धागे को पीछे किया, फिर हमने एक फंदा सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ लाए, सिलाई में लपेटते हुए पीछे ले गए, फिर अपनी तरफ ले आए। इससे क्या एक फंदा बढ़ जाएगा और यहाँ पे जाली पड़ जाएगी। अब ये तीन फंदे हमने, ये तीसरा हमारा ये बल वाला फंदा है, तीनों फंदों को हमने एक साथ उल्टा बुनना है। एक फंदा हमने सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ लाए, सिलाई में लपेटते हुए पीछे ले गए, फिर अपनी तरफ ले आए। इससे क्या है, ये बल पड़ गया और यहाँ पे जाली पड़ जाएगी। अब आगे के जो तीन फंदे हैं, ये तीसरा हमारा बल वाला फंदा है, तीनों को एक साथ हमने उल्टा बुनना है। अब हमने इन फंदों को निकालना नहीं है। अब आगे के ये दो फंदे हमने, अब हमने दो फंदे बुनने हैं। ये हमारे पास तीन फंदे हो गए, एक दो तीन। अब ये तीनों फंदों को हमने ऐसे निकाल देना है। धागे को पीछे किया, फिर से एक फंदा हमने सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ लाए, फिर पीछे ले जाके सिलाई में लपेटते हुए अपनी तरफ ले आए। अब ये तीन फंदों को हमने एक साथ उल्टा बुनना है।
अब हमने दो फंदे बुनने हैं एक साथ, तीसरे वाले को नहीं बुनना है। अब हमने ये दो फंदे हमने एक साथ उल्टे बुनने हैं। ये तीन फंदे हो गए हमारे पास, एक दो तीन। अब ये तीनों फंदों को हमने ऐसे निकाल देना है। धागा पीछे किया, एक फंदा हमने सीधा बुना, सिलाई में धागे को अपनी तरफ लाए, सिलाई में लपेटते हुए पीछे ले गए और फिर से अपनी तरफ ले आए। अब ये तीन फंदों को हमने एक साथ हमने ये तीन फंदे हैं एक साथ हमने उल्टा बुनना है। अब हमने दो फंदों को बुनना है एक साथ। अब तीसरे वाले को नहीं बुनना है हमने। ये आगे के दो फंदे हैं, आगे के ये दो फंदे हैं, दोनों को हमने बुनना है, तीसरे वाले को नहीं बुनना है। ये दोनों फंदों को हमने उल्टा बुन लिया। अब ये तीन फंदे हो गए हमारे पास, ये बल वाला एक फंदा, ये दो, तीन फंदे हो गए। अब ये तीनों फंदों को हमने सिलाई से ऐसे निकाल देना है। धागे को पीछे किया, एक फंदा हमने सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ किया, ये लास्ट वाला फंदा हमने उल्टा बुन लिया। इससे हमारी ये सेकंड रो भी बनके कंप्लीट हो गई है। इसके साथ ही हमारा डिज़ाइन भी बनके कंप्लीट हो गया है। ये दो लाइनों का डिज़ाइन है, बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है। जैसे जैसे ऊपर बढ़ेगा और भी खिलेगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.